Nate,
Happy anniversary darling.
कितना प्यारा गिफ्ट है, शुक्रिया।
लेकिन तुमसे प्यारा तो कोई भी नहीं है मेरी जान।
<laughs> तुम दुनिया के सबसे अच्छे बॉयफ्रेंड हो। आ!
केसी, केसी जागो।
आ! तो ये सपना नहीं है, चले जाओ राक्षस।
अरे क्या हुआ बेटा तुम्हें? मैं तुम्हारी माँ हूँ।
ओह सॉरी, मैंने एक बुरा सपना देखा था।
अच्छा अब सोना बंद करो, नेट बाहर तुम्हारा इंतजार कर रहा है एक एनिवर्सरी गिफ्ट के साथ।
ये हुर्रे, ये वो भूला नहीं। उम्मीद है नेट वैसा ही करेगा जैसा उसने सपने में किया था।
Happy anniversary darling.
ओहो,
<laughs> केसी तुम सबसे अच्छी हो। Casey, Casey I love you. हाँ केसी, केसी तुम मेरी जान हो।
रुको, बंद करो।
अब तुम्हें क्या हो गया?
ये कैसा एनिवर्सरी गिफ्ट है? कलर कैसा है? ये काला क्यों है?
हाँ लेकिन काला ही तो यूनिवर्सल कलर है।
लेकिन ये रोमांटिक कलर नहीं है।
डार्लिंग तुम तो बुरा मान गई, तुम तो कभी चिल्लाती नहीं थी।
लेकिन मैं तंग आ चुकी हूँ, मुझे कुछ मीठा चाहिए था। तुमने मुझे फूल भी नहीं दिया।
बेशक मैं लाया हूँ हैरी, ये देखो, ये अब तक का सबसे शानदार गुलदस्ता है।
अरे यार एक और गिफ्ट है।
तो फिर बताओ, क्या तुम्हें पसंद आया?
बिल्कुल नहीं, बेवकूफ।
तो मैं एक रिलेशनशिप एक्सपर्ट हूँ, तुम्हें पता है, और मेरी सलाह तुम्हें बहुत काम आएगी।
नहीं वाह, ये सब हम लोग खुद देख लेंगे।
तुम्हारी भयानक सलाह के बिना।
डार्लिंग जरा सुनो तो।
तुम जाओ।
चलो मैं तुम्हें एक और प्रेजेंट देता हूँ। क्या तुम रॉक कॉन्सर्ट में जाना चाहोगी? बताओ।
हद है, मुझे रॉक पसंद नहीं।
कैसी बात तो समझो। आ, आ, अगर तुम चाहो तो हम स्केटिंग के लिए जा सकते हैं।
नहीं।
तुम एक बेवकूफ हो कैसी। नेट तुम्हें उपहार दे रहा है और तुम उसे मना कर रही हो।
कूल। तुम्हारा मतलब है कि फालतू के के ड्रामा देखने से ज्यादा अच्छा ये है?
बेशक, मुझे तुम्हारी बकवास फिल्मों से नफरत है।
वो अच्छी फिल्में हैं, सिर्फ इतना ही कि तुम्हारा छोटा दिमाग रियल फिल्मों को समझ नहीं सकता।
क्या? क्या तुमने मुझे बेवकूफ बेवकूफ कहा?
एरियल ऐसा मत करो यार।
तुम कुछ क्यों नहीं कह रही हो बेवकूफ?
हे, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी गर्लफ्रेंड को ये कहने की?
क्या तुम पागल हो? मैं अभी बताती हूँ।
ओ, रुको, शांत हो जाओ। लगता है कि मुझे पता है कि प्रॉब्लम क्या है। तुम लोग बुरे कपल हो।
क्या?
क्या?
तुम बुरी हो और नेट और मैं एक दूसरे से प्यार करते हैं।
कैसा प्यार? तुम हमेशा लड़ते रहते हो, मेरे और जैक की तरह नहीं।
तुम में से कोई भी एक दूसरे से मैच नहीं करता।
हाँ, हम
हाँ, हम करते हैं।
करते हैं।
करते हैं।
ठीक है, अगर तुम ऐसा सोचते हो तो देखते हैं कि तुम दोनों में से सबसे अच्छी जोड़ी कौन सी है।
आ, हमें क्या करना होगा फिर?
हम कब तक यहाँ बैठेंगे?
डार्लिंग अपसेट मत हो।
हम काफी देर से इंतजार कर रहे हैं, तुम आखिर वहां पर लिख क्या रही हो?
उसे परेशान मत करो।
हो गया। और अब हम सबसे अच्छा कपल ढूंढने के लिए अपना मिनी कॉन्टेस्ट शुरू कर सकते हैं। वैसे मुझे यकीन है कि तुम में से कोई भी नहीं जीतेगा।
हे, तुम्हारी तो मैं।
बैठ जाओ।
मैं एक एक्सपर्ट हूँ, मेरे बहुत सारे बॉयफ्रेंड्स हैं, तो मैं रिलेशनशिप में सबसे अच्छी हूँ।
मैं तंग आ चुकी हूँ, मुझे बस बताओ कि क्या करना है।
लड़कों के पास अपनी गर्लफ्रेंड को डेट पर बुलाने के लिए और रोमांटिक और ओरिजिनल तरीका ढूंढने के लिए बीस मिनट हैं।
ओह, पंद्रह मिनट तो बहुत है मेरे लिए।
तुम्हारा टाइम शुरू होता है। लड़कियों, मेरे पीछे आओ।
ना। हम्म, अम, अ, अरे यार, यहाँ हम्म, इससे तो कुछ बन ही जाएगा।
ओ, हे, लाओ मुझे दो उसको।
नहीं, मैंने इसे पहले ढूंढा है।
ओ, अब ये हुई ना कोई बात।
टाइम पूरा हुआ। पहले कौन?
मैं अबे तेरी, नीचे बैठ, हिलना मत वहां से।
मैं
तो फिर ये रहा।
आ, कचरे से बना दिल। आ, तुम्हें कैसे लगा केसी?
तो मुझे क्या करना चाहिए? ये भयानक है। क्या तुमने सच में कचरे से दिल बनाया है?
आ, अच्छा, आ, तुम्हारी बारी जैक।
ये लो, ये तुम्हारे लिए है डार्लिंग।
सोफे के नीचे देखो। आ, ठीक है। कैबिनेट के तीसरे शेल्फ को देखो।
हाँ, एक पहेली।
स्मेल कैसी है?
मैंने इस पर स्ट्रॉबेरी परफ्यूम छिड़क दिया था।
ठीक है, मुझे उम्मीद है ये आखिरी है।
झूमर को देखो, ये क्या मजाक है। जितना टाइम डेट पर लगेगा उससे ज्यादा तो मैं इन दिलों को ढूंढती रहूंगी।
लेकिन डार्लिंग,
वैसे ही करो जैसे नेट ने किया था, सब कुछ साफ और क्लियर।
तुम बहुत रूड हो। जैक ने इतना अच्छा इनविटेशन दिया।
क्या?
तो मैं समझ गई, जैसे मैंने कहा था तुम बहुत बुरे कपल हो और तुम एक दूसरे से मैच नहीं करते।
अरे तुम,
चलो डेट पर चलते हैं और हम पता लगा लेंगे।
हम्म,
अगर तुम चाहो।
तो फिर हम खाने क्या वाले हैं?
डेट सिर्फ खाने के लिए नहीं है।
वाकई हम केवल खाने के लिए डेट पर जाते हैं। <laughs> है ना जैक?
हाँ सही कहा, बस खाने के लिए।
आ, कितना अजीब डेट है। चलो पता करें कि लड़कियां अपने बॉयफ्रेंड के बारे में कितना जानती हैं। इसे पहनो।
<laughs> ये तो मुझे पहले से ही पसंद है।
ओह, और फिर ये लड़के कुछ भी सुनेंगे या देखेंगे नहीं, और केसी और एरियल अपने बॉयफ्रेंड को सबसे ज्यादा पसंद आने वाले खाने का ऑर्डर देंगी।
वो खाना आखिरकार।
लड़कियों, ये तुम्हारे लिए।
मुझे पहले से पता है। ये रहा।
उम, ये है।
आ, क्या तुम्हें यकीन है?
हम्म।
आ, फिर ठीक है। लड़कियों, अब तुम उनका हेडफोन उतार सकती हो।
क्या मैं अब खा सकता हूँ?
हाँ, अपनी आंखें खोलो।
ये क्या है? मीट?
हाँ, तुम्हें केचप के साथ मीट पसंद है। हम हर डेट पर यही खाते हैं।
मुझे मीट पसंद नहीं है। तुम तो हमेशा बिना पूछे मुझसे ऑर्डर कर देती हो, इसलिए खा लेता हूँ बस।
अगर तुम्हें नहीं चाहिए तो लाओ मैं खा लेता हूँ। ये मीठा मीठे लौंडों के लिए रहने दो।
नहीं रुको, ये तुम्हें बकवास लगता है। ये तुम्हारी फेवरेट मिठाई है।
बिल्कुल भी नहीं, तुम हमेशा खुद ही ऑर्डर करती थी और कभी मुझसे पूछा तक नहीं कि वो मुझे पसंद भी है कि नहीं।
आ, ये तो टेस्टी है।
तो फिर खा ले मीठे।
मुझे इससे नफरत है।
बेवकूफ।
आम,
यो मेरे भाई, बेस्ट कपल का टाइटल जीते क्या?
बिल्कुल नहीं, केसी तो मुझे ठीक से जानती तक नहीं है।
हाँ, और एरियल मुझे नहीं समझती।
<laughs> अरे तुम इतने उदास क्यों हो?
जैसा कि तुम्हें कुछ पता ही नहीं है, मेरा और एरियल का झगड़ा हो गया।
हाँ, मेरी और केसी की भी।
आह, तुम्हें क्या उम्मीद थी? आ, मैं कितनी बार कहूँ कि तुम अच्छे मैच नहीं हो।
हाँ बिल्कुल है।
हाँ बिल्कुल हमें।
मेरा और एरियल का रिलेशनशिप इन दोनों के रिलेशनशिप से अच्छा है।
क्या तुम पागल हो गए हो? केसी और मैं बेहतर हैं।
नहीं, हम दोनों हैं।
अबे तू कब से मीठे से मर्द बन गया? हाँ
माफ करना, मैं ऐसा नहीं करना चाहता था। हाँ।
हम्म,
केसी, इस बार छोड़ रहा हूं तेरे को। डार्लिंग, तुम कैसी हो? मैं तुम्हारे लिए फूल लेकर आया था।
आ, मेरी जाने मन, माफ कर दो मुझे।
नहीं।
आ, मैं तुम्हारे लिए तुम्हारा फेवरेट बर्गर लाया हूँ। हम्म, कितनी अच्छी खुशबू है।
ठीक है ठीक है, मुझे बर्गर दो।
ये देखो तो कैसी, ये तुम्हारे फेवरेट रोजेस हैं, बेहतर से भी बेहतर।
ठीक है, मैं तुम्हें माफ करती हूँ। लेकिन इसमें कांटे हैं।
क्या ये चिकन है? तुम्हें पता है ना मुझे बीफ पसंद है।
माफ करना, शॉप में यही बचा था इसलिए मैं ये ले आया।
अच्छा, उनके पास बस यही था। ठीक है, खाओ इसे। लो, ये टेस्टी है ना, लो।
मुझे माफ कर दो।
बहुत दर्द हो रहा है।
इसके लिए मुझे माफ कर दो, मैं भूल ही गया था।
बंद करो।
इसमें ऐसी कौन सी बड़ी बात है, हो जाती है गलती, कोई भी गलती कर सकता है।
गुस्सा मत करो, तुम चाहती हो तो मैं दूसरा ला सकता हूँ।
चले जाओ, तुम कुछ ठीक नहीं कर सकते।
तुम भी मूर्ख कहीं के।
तुम डरपोक हो, तुम क्या मेरी रक्षा करोगे?
आह, तो तुम्हें लगता है मैं बेवकूफ आदमी हूँ, तो जाओ अपने लिए एक रोमांटिक बॉयफ्रेंड ढूंढ लो, चाहती क्यों नहीं हो?
मैंने पहले ही ढूंढ लिया है, मैं जैक के साथ बाहर जाऊंगी।
बढ़िया, मैं और नेट एक दूसरे के लिए बेहतर मैच हैं।
हाँ, मुझे भी यही लगता है।
केसी और मैं एक बहुत ही अच्छे कपल बनकर दिखाएंगे। एटलीस्ट वो टेबल पर डकार तो नहीं लेगी।
गुड लक दोस्त।
जाओ बेवकूफों।
हाँ, कैसी और मैं डेट पर जा रहे हैं, तो फिर चले क्या?
<laughs> ये जो मैंने अभी देखा, ये था क्या?
यही तो मैं बात कर रही थी। अच्छे बच्चे एक साथ और बुरे बच्चे एक साथ। अब उनके लिए सब कुछ अच्छा होगा।
मुझे नहीं लगता।
<laughs> हम दोनों में कितनी चीजें कॉमन है ना।
<laughs> हमें पॉपकॉर्न खाते हुए मिलकर एक फिल्म देखनी चाहिए ये हाँ।
और डोनट्स भी। <laughs> ओह, तुम्हारी नाक पर आइसक्रीम लग गई है। <laughs>
तुम्हारी भी।
कहाँ पर?
ये।
कैसी? <laughs>
जैक, मैं तुम्हें पाकर खुश हूँ।
मैं भी।
<laughs> मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ, लेकिन अब मुझे घर जाना है।
<laughs> चलो चलें।
शायद तुम मुझे उठा सकते हो, मेरे पैर मेरी हील से बहुत थक गए हैं।
पर घर का रास्ता तो बस थोड़ा सा ही बचा है।
लेकिन नेट हमेशा उठाता था।
आ, माफ करना, मगर मैं इतना ताकतवर नहीं हूँ।
आ, हाँ, आ, एक सेकंड। <laughs> वो मुझे ले जाना नहीं चाहता। अब उसके पास कोई चॉइस नहीं होगी।
ओह, बहुत दर्द हो रहा है, मैं नहीं चल सकती।
क्या हो गया तुम्हें?
पैर से खून निकल रहा है, देखो अब मैं नहीं चल सकती।
ठीक है चलो तुम्हें उठाने की कोशिश करता हूं मैं। नहीं नहीं मैं नहीं उठा पाया।
अरे नहीं, अब मैं क्या करूं?
आ, हाँ मेरे पास एक आइडिया है। आ, अच्छा अब तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी चलने में।
तुम तो कमाल की हो एरियल।
ओह सॉरी, मैं सब उठा लूंगी।
पर क्यों? ऐसे ज्यादा अच्छा लगता है।
उफ, जैक हमेशा कचरे के बारे में परेशान रहता था।
अरे भूल जाओ उसको। <laughs> कचरे की किसको पड़ी है?
क्या हमें बाहर जाना चाहिए?
हाँ चलो चलते हैं।
I love chips.
हाँ आखिरकार कोई तो मुझे मिला जो बोल रहा कि इसे खाओ।
हाँ, कोई नहीं कहेगा तुम ये हानिकारक कचरा कैसे खा सकते हो।
<laughs> बिल्कुल सही कहा तुमने।
अरे मैं थक गई, मैं बैठना चाहती हूँ।
क्या मैं तुम्हें बेंच तक उठा के ले जाऊं?
नहीं, मैं आराम करना चाहती हूँ। जो जैक करता है वो करो।
जैसे क्या?
करीब आओ, और करीब, और करीब।
क्या अब सब कुछ ठीक है?
नहीं, रुको।
नेट को देखो।
ओ भाई, तुम्हारा मानसिक संतुलन हिला हुआ है क्या?
दफा हो जाओ यहाँ से।
<laughs> रुको यार, मैं इसकी फोटो ले लूं। <laughs>
बस बहुत हो गया, ये सब तो पागलपन है।
हम्म, ठीक है, मैंने आराम कर लिया।
हम्म,
<laughs> हमारी डेट बहुत अच्छी रही।
अरे इस गंदे कचरे को देखो। हमारी डेट सच में वाकई बहुत अच्छी थी।
हाँ वो कमाल की थी, मेरी जिंदगी की सबसे बेहतरीन डेट थी।
मेरी भी डेट दुनिया की सबसे अच्छी डेट थी, जानते हो क्या? सब मेरी कैसी की वजह से।
<laughs> मेरा बाबू।
कितना घिनौना है सब।
वैसे मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ है, ये देखो।
देखो, ये मैंने तुम्हारे लिए बनाया है।
वाह, कितना प्यारा है। मैंने भी तुम्हारे लिए कुछ बनाया है। ट्राई करो।
नहीं, तुम मेरा वाला खाकर देखो।
मैंने तुमसे पहले कहा।
और मैंने कहा कि तुम देखो।
नहीं, तुम
सीधी तरह खाओ इसे।
तुम खाओ बेवकूफ।
<laughs> समझ आ गया, तुम सबसे परफेक्ट कपल हो।
हमारे साथ तो ऐसी तुच्छी प्रॉब्लम होती ही नहीं है। मैं कभी खाना साथ में लेकर नहीं चलता।
क्या तुम्हारे पास खाना नहीं है? तुम मेरे लिए लंच नहीं लेकर आए?
क्या मुझे लाना चाहिए था? हाँ, अब मैं समझ गया। हाँ, क्या तुम आज खाना लेके आई हो? चलो दिखाओ मुझे।
हाँ, ये लो।
ये तो कमाल का है। <laughs> ये लो, तुम्हें पसंद आएगा।
हे!
ये तुम चुपचाप बैठ जाओ, समझी?
शुक्रिया। देखा तुमने, नेट और मैं परफेक्ट कपल हैं।
हम दोनों भी हैं।
खाओ मेरे बाबू।
तुम भी खाओ ना जाने मन।
अरे, जैक के साथ बाहर जाना मुमकिन नहीं।
क्या? पर तुम लोग तो कितने प्यारे हो। मुझे लगता है तुम एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच हो।
हाँ बिल्कुल। तुम हमारी डेट के बारे में जानना चाहती हो?
हाँ बताओ।
कितनी देर? तुम कैसा गिफ्ट लाए हो?
बस थोड़ी देर और हम पहुंच ही गए हैं। देखो,
ये क्या है?
ये एक फूल है।
लेकिन ये तो पेड़ है।
हाँ बिल्कुल, बुके वाले फ्लावर्स तो मुरझा भी जाते हैं, लेकिन एक पेड़ वो सदा बाहर रहता है। उस पर फूल उगते हैं और सारी चीजें उगती हैं, और हम इसके साथ फोटोशूट भी कर सकते हैं। ये बढ़िया है ना?
<laughs> सच में तुम बहुत क्रिएटिव हो।
<laughs> मुझे पता था तुम्हें ये पसंद आएगा।
<laughs>
<laughs>
<laughs> एक पेड़ कितना अजीब है।
ये फनी नहीं है।
ठीक है, उसने तुमसे यहाँ फोटो शूट करने के लिए कहा ना, तो ये तो अच्छा है क्योंकि नाट को तुम्हारी फोटो नहीं लेनी। <laughs>
हम्म, तुम सही कह रहे हो। मैं जैक को वैसा बॉयफ्रेंड बनाऊंगी जो मुझे चाहिए। नेट अपने बालों को नोचेगा ये देखकर कि हम बहुत खुश हैं।
वूहू!
ये एक ब्रेक है।
Yeah! Yeah!
ये क्या है?
अरे नहीं, माफ कर देना, मेरा वो मतलब नहीं था।
क्या तुम ऐसे वाहियात गाने सुनते हो? <laughs>
ये मेरे लिए नहीं था, ये मैंने किसी के लिए डाउनलोड किए थे। वही तो उसे सुनती रहती है।
क्या तुम्हारे पास अभी भी पुराने गाने हैं?
आ, आ, मैं बस डिलीट करना ही तो भूल गया हूँ।
तुम मुझसे ब्रेकअप करना नहीं भूले या तुम हम दोनों को डेट कर रहे हो?
आ, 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 बस बहुत हो गया, आ, इसे मुझे दो। क्या तुम पागल हो गई हो? मैं बस डिलीट करना भूल गया था, बस इतना ही तो है। तुम इसके लिए तमाशा क्यों खड़ा कर रही हो?
वाओ, सच में जैक ने मुझसे कभी ऐसे बात नहीं की। Thank you मुझे क्लियर करने के लिए।
क्या तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता?
नहीं, मैं डांस करने वाली हूँ।
वाह, तुम तो कमाल की लग रही हो। क्या मैं तुम्हारी फोटो लूं?
हम्म, ठीक है, दिखाओ अब।
ये देखो।
क्या बकवास है, मैंने ऐसा पोज नहीं किया। मैं प्यारी क्यों लग रही हूँ?
चलो मैं फिर से ट्राई करता हूँ।
लो करो। अरे नहीं, मुझे टफ फोटो चाहिए। तुम ऐसी फोटो क्यों ले रहे हो?
केसी हमेशा मुझे फोटो खींचने के लिए बोलती रहती थी, तो मुझे लगा कि लड़कियों को ये सब पसंद आता होगा।
ओ कैसी, तो उसी के साथ बाहर जाओ। ये लो।
ओहो,
बेवकूफ कहीं की।
क्या तुम लड़ रहे हो?
हाँ।
यार तुम्हें कैसी के साथ डेट पर जाना चाहिए।
नहीं, वो सिर्फ जैक के साथ ही खुश रहती है। दफा हो जा मेरे रूम से और मुझे एडवाइस देने की सोचना भी मत तुम।
तुम तो बेवकूफ हो।
ये अदला बदली सच में बहुत बुरा आइडिया था।
सही कहा, नेट कैसी से बदला ले रहा है और एरियल जैक से।
बिल्कुल, वो एक दूसरे पे रिवेंज ले रहे हैं, लेकिन उनमें से कोई खुश नहीं है।
हमें उन लोग को फिर से मिलाना होगा, जैक और एरियल, कैसी और नेट।
मैंने कुछ सुना है और मैंने तुम्हें उन्हें सुलह करने में मदद करने से मना किया है।
क्यों, क्या हो गया?
क्या तुम्हें दिखता नहीं, नेट एरियल की तरह सख्त है और केसी जैक की तरह प्यारी है। तुम एक बेहतर मैच नहीं ढूंढ पाओगे।
अरे ये क्या बकवास है, उन दोनों हमेशा लड़ते रहते हैं और मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा, समझी?
आ, नहीं, ये उनके लिए बेहतर है। हाँ, मान लिया कि कभी कभी वो लड़ते हैं, लेकिन फिर सब ठीक हो जाता है।
ओह, तुम यही हो लूजर। अपने बॉयफ्रेंड को कैसे पसंद करती हो?
मुझे नहीं पता, तुम ही नेट के साथ बाहर जा रहे हो। मेरा बॉयफ्रेंड सबसे अच्छा है।
मेरा दिमाग मत खाओ बेवकूफ।
नई इंसल्ट के बारे में सोचो, बेवकूफ।
आ, ओ घमंडी।
अरे उन्हें अलग करो। वाह वाह वाह, पलमा घोड़े पे क्यों सवार है? ला ला वा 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 ला ला तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
किटी, हेलो, तुम्हारा दरवाजा खुला था तो मैं अंदर आ गया। क्या तुम गा रही थी?
अच्छा छोड़ो वो, तुम यहाँ पर आए क्यों हो? क्या तुमने वो हॉट डॉग वापस करने का सोचा?
बिल्कुल नहीं, वो मैं तुम्हारे लिए एक बाद में खरीदूंगा, लेकिन अभी नहीं। मैं तुमसे केसी के बारे में पूछने के लिए आया था।
कैसी के बारे में क्या? वो बिल्कुल ठीक है, तुम जानते हो वो जैक के साथ है।
मैं जानता था, मुझे कभी उसको छोड़ना ही नहीं चाहिए था।
रुको, अगर तुम कैसी को वापस पाना चाहते हो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ।
क्या सच में? लेकिन तुमने कहा कि वो और जैक तो।
हाँ, मैं तो बस एक बात कह रही थी। <laughs>
किटी, तुम कहाँ हो?
अरे नहीं, कैसी यहाँ आ गई? Hi bestie.
Hello, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो?
मैं कुछ भी तो नहीं, और तुम?
ये एरियल मुझे पागल कर देगी। तुमने देखा उसने कैफे में क्या किया? अब मैं नेट को माफ नहीं करूंगी। उसने मुझे छोड़कर एक साइको चुनी।
चुप रहो। शायद हम एक डबल डेट पर जा सकते हैं। नेट देखेगा कि तुम जैक के साथ कितनी खुश हो, उसे जलन होगी।
बढ़िया, मैं उस बेवकूफ से बदला लूंगी। मैं जैक से उन दोनों को बुलाने के लिए कह दूंगी। शुक्रिया बेस्टी।
आपको एहसास हुआ? मुझे सच में उम्मीद है कि नेट और कैसी इस डेट पर सुलह कर लें, लेकिन I love you.
आखिर तुम इस दुकान में क्यों आ गई हो? हमें तो डबल डेट पर जाने की जरूरत है ना।
बिल्कुल सही, तुम्हारी एक्स गर्लफ्रेंड तैयार हो जाएगी। मुझे इससे अच्छा दिखने की जरूरत है।
क्या सच में तुम्हें बाहरी दिखावे की इतनी ज्यादा पड़ी है?
हम्म, हाँ, मैं अभी भी एक लड़की ही हूँ। ये लो। तो
सच में बवाल लग रही हो। चलो अब चलते हैं यहाँ से।
नहीं, मेरी रेटिंग कहाँ है? जैक ने हमेशा मेरे कपड़ों के लिए रेटिंग दी है।
तुम मजाक कर रही हो? ये सब तो पागलपन है।
मैंने तुम्हें कहा वहां बैठो और रेट करो। देखो।
अच्छी लग रही हो।
हम्म, कुछ और ट्राई करती हूँ।
हाँ, अरे फिर से नहीं।
तो ठीक है।
हाँ, अब ये सच में कमाल का है।
तुम हर ड्रेस को दस दे रहे हो। तुमने मेरा मूड खराब कर दिया। अब मैं नॉर्मल ही कुछ पहनूंगी।
आखिरकार।
तुम लोग कैसे हो?
हम बहुत अच्छे हैं, है ना नेट?
हाँ, तुमने बिल्कुल सही कहा।
स्वीटहार्ट, क्या तुम्हें जूस चाहिए?
बिल्कुल बाबू।
हाँ।
शुक्रिया। एरियल, तुमने इस बॉयफ्रेंड को खो दिया। ये मेरा ख्याल रखता है, मेरी जान।
अब क्या?
मेरा ख्याल रखो।
मैं क्या करूं?
I want juice.
तो फिर पी लो।
वाह, क्या बढ़िया बॉयफ्रेंड पाया है।
देखा तुमने, जैक तुम्हारे नेट से बेहतर है।
क्या यही सिर्फ जूस नहीं डाल सकता इसमें? लाओ मैं भी डाल के दिखाता हूँ। तो ये लो एरियल।
पहले नहीं कर सकते थे।
तुम दोनों बहुत ही बढ़िया कपल हो। <laughs> हे, खाना मत फेंको इस तरह से।
ओह! अरे नहीं, मेरी तो भूख ही चली गई।
क्या तुम्हें खाना खाना होगा? तुम ऐसे प्लेट में खाना नहीं छोड़ सकती।
लेकिन मुझे नहीं खाना।
मैंने कहा खाना खाओ।
चले जाओ, तुम खा लो।
ओह हाँ, लाओ मैं खा लेता हूँ। क्या तुम्हें चाहिए?
नहीं,
<laughs> अच्छा हुआ।
तुम्हें बस खाना चाहिए। बकवास।
अब एरियल तुम्हें क्या हो गया?
एरियल मेरी बात सुनो। मैं
क्या चाहते हो? चले जाओ।
मैं तुमसे माफी मांगने आया हूँ, मुझे माफ कर दो। क्या हम फिर से साथ रह सकते हैं?
जरूर, बिल्कुल अभी। तुम मुझे उस क्यूटी पाई से इतनी आसानी से बदल दिया, अब तुम मुझे वापस चाहते हो? भूल जाओ।
हम्म, ठीक है, तुम जो भी कहो, कैसी तुमसे अच्छी है। हम्म।
अपनी चॉकलेट भी लेके जाओ।
तो बताओ, तुम्हारी डेट कैसी रही? क्या तुम लोगों ने सुलह करी?
नहीं, मैं उस गधी के साथ तो दोबारा डेट पे नहीं जाऊंगा।
अच्छा,
ओ कैसी तुम आ गई, ये तुम्हारे लिए है।
<laughs> कितना प्यारा है, शुक्रिया बाबू। <laughs>
ओ छी, ये बकवास है। जल्दी मुझे एक बाल्टी लेकर चलना होगा।
ओ, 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 जल्दी रहो। जैक और मैं शानदार कपल हैं।
हाँ, और हम दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानने लगे हैं।
हे भगवान, आ, मैं सही टाइम पर आ गई। अब हमें पता चलेगा कि तुम एक दूसरे को कितनी अच्छी तरह से जानते हो।
हाँ, फिर से एक्सपेरिमेंट कब तक करोगे ये सब?
ओके जैक, बताओ किसी की सबसे फेवरेट कॉफी कौन सी है?
Latte with strawberry syrup.
असल में वो कॉफी तो पीती नहीं है, उसे तो ग्रीन टी पसंद है।
आ, ठीक है। आ, केसी की फेवरेट मिठाई कौन सी है?
हाँ, ये तो बहुत आसान है, चॉकलेट आइसक्रीम, और वो भी न्यूटेला के साथ में खाने वाली।
बिल्कुल भी नहीं, केसी की सबसे फेवरेट चीजें हैं स्ट्रॉबेरी, बनाना और क्रीम।
गजब, तुम्हें वो सब कैसे याद है?
जैक, तुमने वही बताया जो मुझे पसंद है।
बस इतना ही क्लास का टाइम, ठीक है, जारी रखेंगे।
तुमने देखा एरियल जैक को कैसे देख रही थी और कैटी नेट को?
हाँ, वे दोनों जल्द साथ होंगे और हमें सिर्फ इंतजार करना होगा।
तो इंतजार कैसा, चलो उनकी सुलह कराएं।
बिंगो।
क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? हम उनका मिलन नहीं करा सकते। हेलो, मैंने तुमसे क्या कहा था?
तुम्हारी मर्जी, तुम्हें जो कहना है कहो। चलो चलें।
तुम्हें इस बात का पछतावा होगा। मैं रिलेशनशिप एक्सपर्ट हूँ, तुम्हें मेरी बात सुननी चाहिए।
हाँ हाँ बिल्कुल। ठीक है, सब कुछ तैयार लग रहा है।
आ, नेट कहाँ है? क्यों नहीं आया?
जल्द ही समझ जाओगी।
हेलो, आ, ये कौन सी अर्जेंट एडवाइस देने के लिए बुलाया?
ये हाँ, मैंने थोड़ा सा धोखा दिया है, पर तुम दोनों को बात करने की बहुत जरूरत है।
अच्छा, लेकिन एरियल तो मुझसे बात ही नहीं करना चाहती है।
वैसे मैं चाहती हूँ, मुझे समझ आ गया है कि तुम्हारे अलावा कोई मेरी इतनी परवाह नहीं कर सकता।
और मैं भी अब तक तुम्हारे जैसी कोई दूसरी लड़की को ढूंढ नहीं पाया।
लगता है मुझे जाना चाहिए। हेलो किटी, काम हो गया, वे दोनों साथ हैं।
<laughs> Good job Harry. <laughs> अरे लगता है कैसी यहाँ पर आ गई। Okay bye.
Kitty, क्या तुम अपना टिकटॉक खुद नहीं शूट कर सकती? तुमने मेरा मैनिक्योर बर्बाद कर दिया।
Oh I am sorry.
Hey Kitty, बताओ मुझे कहां पर वो जबरदस्त वाला गिटार? हाँ
मुझे माफ करना, लेकिन मैंने तुम्हें धोखा दिया है।
हाँ?
और कैसी तुम्हें भी,
तुमने ऐसा क्यों किया?
ताकि तुम लोग आपस में बातें शुरू करो।
मैं ऐसा कुछ भी नहीं कहना चाहता।
ओह कम ऑन, तुम लोग एक दूसरे से प्यार करते हो। तुम्हें कैसी की हर एक बात पसंद है और तुम नेट के बिना रह नहीं सकती। तुम लोग आपस में दोस्ती कर लो।
क्या सब सच है?
हाँ, मुझे सच में ब्रेकअप का अफसोस है।
तो इसका मतलब क्या चीजें पहले जैसे हो सकती हैं?
हाँ। आओ, तुम अपने हाथों पर लोशन नहीं लगाते हो, तुम्हारी उंगलियां खुरदुरी हैं।
मुझे लोशन से घंटा फर्क नहीं पड़ता, वो सब लड़कियों के लिए होता है।
बेशक बिजुका की तरह घूमना बेहतर है।
मैं वो नहीं हूँ, ठीक है?
अरे अरे नहीं, हेलो गैरी, लगता है अपना काम बना नहीं है। ये लोग तो फिर से लड़ाई कर रहे हैं।
अरे यार चिंता मत करो किटी, कैसी और नेट का तो सॉल्व हो गया, जैक और एरियल का बाद में देख लेंगे।
तुम पागल बेवकूफ हो।
और तुम तो एक नंबर की साइको हो।
या शायद नहीं।
क्या क्या चाहते हो? क्या मैंने अच्छा किया तुमसे ब्रेकअप करके।
नहीं, तुम्हारी गलती है। मैं तुमसे ब्रेकअप करता हूँ अभी अभी क्या अभी।
जिम जाया करो कमजोर।
अरे यार,
समझ नहीं आता है मैं क्या करूं। हम उन्हें एक कैसे कर सकते हैं?
मुझे भी नहीं पता। वैसे परवाह किसे, उनकी प्रॉब्लम वो सोचे।
मैंने तुमसे कहा था कि इसमें शामिल मत हो।
ये मैं क्या देख रही हूँ? क्या तुम लोग एक हो गए?
हाँ, मैं अपने रॉकर के बिना नहीं रह सकती।
और मैं अपने रोमांटिक के बिना।
अगर सब ठीक है तो कल क्या हो गया था? कल तो पूरा ऐसा लड़ रहे थे जैसे घर हिला दिया हो।
और मेरे घर का कबाड़ा कर दिया।
सब कुछ लड़ने से तो सुलझाए, बस इतना ही तो है।
लेकिन सबसे जरूरी बात है कि हम दोनों खुश हैं।
मुझे पता था, मैं जानती थी ये सब मेरी वजह से है।
पर तुम तो कह रही थी कि वो दोनों साथ में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते।
हाँ, तो वो लड़ेंगे और समझेंगे कि सच में वो एक दूसरे के लिए बिल्कुल सही है। वो अब मुझे एक रिलेशनशिप ब्लॉग शुरू करने की जरूरत है। ये वूहू, मैं लोकप्रिय हो जाऊंगी। ये वो वूहू।
<laughs> ये तो पागल है। तुम्हें और मुझ में कितना कुछ है। क... डार्लिंग, मुझे तो यही मिला, इसलिए मैं इसे ले आया। सॉरी, माफ कर दो मुझे प्लीज।
मुझे दिखाओ।
मुझे माफ कर दो।
नहीं, मैं तुम्हें माफ नहीं करती।
<laughs> उनके पास दुकान में यही बचा हुआ था, तो हंस क्यों रही हो यार तुम?
I know ये फनी है।
नहीं, हमेशा तुम ही मुझे डिस्ट्रैक्ट कर देती हो इसीलिए।
केसी, एरियल, खाना ऑर्डर करो। आ...
तुमने मेरा मैनिक्योर बर्बाद कर दिया।
मुझे माफ कर दो। मैं
कहां पर वो जबरदस्त वाला गिटार तुम बताती क्यों नहीं? आ, <laughs> क्या हो रहा है मेरी लाइन को? चलो भाई बताओ मुझे, जबरदस्त वाला सस्ता गिटार कहां पर है? <laughs> तुम हंस क्यों रही हो?
सब भूल रहे हो तुम।
मैं तो बस मजाक कर रहा था।
<laughs> थोड़ा बुद्धू जैसा।
<laughs> चलो चलो मुझे दिखाओ।
अब ये सब क्या था? चुपके से जाके सांस ले रही हो? <laughs>
हाँ, ये तो इजी है, उसको खाना पसंद है आइसक्रीम।
ओह छी, ये कितना बुरा है। मुझे बाल्टी लेकर घूमना पड़ेगा।